हाई गाईज आयम सुस्लेश्वरी भार्ती एर रल्कम बैक तू माई चैनल आपको कुछ मैक्सी ट्रेस दिख लाऊंगी कुछ कुर्तिस दिखाऊंगी जिने मैंने में ने में अजियो मीशू आमाजान और फ्लिप कार्ट से लिया है जो भी प्रोड़क्त मुझे आवेलेवल दिखेगा मैं उसका लिंक जरूर से दे दूँगी अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करते पर जो बेल बटन रहता है उसके जरूर से क्लिक कर दीजे आल पे ताकि मेरे जो भी वीडियो आए उसके नोटिफिकेशन आपको मिल सके और इसमें कोई भी चार्जिस नहीं है और आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम आइडी पर भी फॉलो कर सकते ह है मेरा इंस्टाग्राम आइडी है सुसिलेशवरी भारती के नाम से तो बढ़ते हैं आगे तो मेरी जो फर्स मैक्सी ट्रेस है वो मैंने वियर किया हुआ है जैसा कि आप देख सकते है थोड़ा सा मुझे लूज हो रहा है और बेसिकली इसकी फिटिंग मुझे काफी अच् भी नहीं है और क्रीम भी नहीं है जो वाइट टोल में क्रीम होता है वो कलर है फैब्रिक माने बताया रियोन है और बिल्कुल वेड़ार ट्रेस है बस ये आपको बीच में यहा पे इस टाइप का एंबरॉडरी किया हुआ है जो कि काफी बीशिं के साथ की गई है और नीच बहुत अच्छा लगा है और यह प्रोड़क्ट मैंने मीचु से लिया था और जो नेक्स्ट मैक्सिट्रेस है वो यह है यह बिल्कूल चॉकलेट ब्राउन जिसको आप कहते हैं वो कलर है इसलिए मैंने इसको और भी खिया था और इसमें पूरे में इस टाइप से गोल्डन कल बैक और फ्रंट दोनों ही साइड पे बिल्कूल सेम प्रेंट है मैक्सिट्रेस का जो नीचे है वो इस टाइप का डिजाइन है दोनों ही साइड में और यह मैंने डवल एक्सिल साइज में लिया था इसकी फिटिंग कुझे काफी अच्छी आ रही है घेरा इसका बहुत ज् है और अब जो ट्रेस में आपको दिखा रही हूं वह यह है यह फ्रंट स्लिट कुरता है मतलब कि फ्रंट में हाइज स्लिट का इसका इसको आप जिन्स पे प्लाजों पे बहुत अच्छे से कैरी कर सकते हैं और बिल्कुल सेम प्रिंट है चारों ही तरफ बैक साइड भी फ प्रोड़क्ट अवेलीबल होगा तो मैं लिख दे दूँगी और इसका जो फैब्रिक है वो रियॉन है जो की काफी अच्छे क्वालिटी का है और इस टाइप की जो फ्रंट से स्लिट कुरतिया होती है वो जिन्स पे प्लाजों पे बहुत अच्छा लगता है और आप जो म और यह तीन लेयर का गले से ही आपके एंपायर लाइन तक इस टाइप का डिजाइन दिया हुआ है बिल्कुल अलग से लेकिन पहलने के बाद यह जो लेयर से वो यहां तक आते हैं तुरे में इस टाइप का फॉलका डॉट से वाइट कलर का यह सारे प्रिंट है तो नोहीं यह इसका मैं आपको घेरा दिखा रही हूँ और यह प्रोड़क्त मुझे बहुत अच्छा लगा यह बिसिकली A-Line Maxi Trace है और इसका जो फैबरिक है वो रियोन है और इसका भी जो लेंथ है बिल्कुल फ्लोर लेंथ है तो अबर यह प्रोड़क्त अमेलेबल होगा तो मैं इसका प्रोड़क्त को दे दूँगी और अब जो मैं Maxi Brace तिखला रहे हूँ वो यह है जैसा कि आप देख सकते हैं और यह भी अक्स ब्रेंड की है डवल एक्सल साइज में और इसमें एमपायर लाइन तक यानि कि यहां तक अंदर में अस्तर है और बाकी पूरे नीचे ज और बस दोनों ही तरफ इस टाइप का सेम प्रेंट है बिल्कुल बादामी सा स्कीन कलर का यह कलर है और इस पे जासा कि आप देख रहे हैं ब्राउन कलर का पत्तियों का डिजाइन है पूरे में ही सेम यहां पे इसमें एक डोरी टाइप का बिल्ट दिया हुआ हुआ है और यहां पे इसका लूक आएगा वह गैदर्ड मतलब चून टाइप का लूक आएगा जसा कि आप देख रहे हैं फ्रंट में यह तीन जो आप देख रहे हैं धाले का बना हुआ बटन है गोल गला है बिल्कुल सिंपल है स्लिपलेस है और इसकी भी अच्छी आ रहे है और इसक टाइप्लों कहा है और इस पे वाइट से पृंट की गही है यह कोई एम आ्रह्टरी नहीं है प्रिंक है और इस पे धार्रून इसका बाजू बिल्कुल इस पारिक का है सबठी को मतलने का यह तो एकज़ा का कि दोनोंिस साइड हैं सँके उजट ढ़े सब्स्साइब कम है औ और नीचे इस टाइप का प्रिंट है बॉडर टाइप का और कपड़ा ये रियोन है और इसके जो मुझे लेंट आ रही है वो मेरे एंकल तक आ रही है और खेरा भी इसका मीडियम है न कम है न ज्यादा है और ये प्रोड़क्त में मैंने मीशू से लिया था अगर अबेलेबल होगा तो मैं प्रोड़क्त कोड दे लूँगी और आप जो प्रोड़क्त में आपको दिखा रही हूँ हो यह है यह आपको देखने में एक सिंपल सी ग्रीन कलर की गुर्ती लग रही है पर यह ऐसा नहीं है यह बहुत ही खुबसूरत मैक्सी ड्रेस है वो मैं दिखलाते यह पूरा प्रिंट तो आप ग्रीन देख रहे हैं चारो तरफ है ठीक है पर जब आप नीचे जाएंगे तो इसका लूक इस टाइप का है और यह जो लूक है यह दोनों ही साइड है और बेसिकली यह जो है यह आपको तीन लेयर है सबसे नीचे बना लेयर यह है इस आप लेख सकते हैं यह बिल्कुल नहरू गला इसमें आगे में बटन लगाए हुए है इसका बाजू टाइप का है और यह प्योर कॉटन है और यह मैंने में लिया था बहुत ही खुपसूरत सा ग्रीन है जिसमें कि नेवी ब्लू और वाइट का प्रिंट है जाए कि आप द जिन्स पहन सकते हैं और अगर वाइट के साथ इसको करेंगे तो और भी खुबसूरत लगेगा क्योंकि इसमें जो वर्क है वह बिल्कुल वाइट है जासा कि आप देख रहे हैं और बागी पूरी ही कुर्ती जो है पीछे से और बाजू प्लेन है देख सकते हैं और आगे में इस टाइप का वर्क है जैसा कि मैंने बोला कि यह स्लिट कुरती है तो नीचे से इतना खुला हुआ आपको मिलेगा इसकी वर्द से अगर आपका जिन्स लाजू दिखता है तो और भी खुबसूरत लगता है और आगे में इस टाइप का बटन है यह भी अमपायर लाइन त काफी अच्छी है वहाँ की नीच एमरॉडरी की गई है मेरी आदत है कि मुझे जब कोई चीज अच्छी लगती है तो मैं प्रॉपर वे में आपको बताती हूँ कि उसमें मुझे क्या पुरा लगा है जो कि बहुतों को अच्छा नहीं लगता है और यह भी मैंने डबल एक करङ़ा है इस ओक प्रिंट किया हुआ है और आगे मेंृ चोटाँ मिरर भए है और यह बहुत अच्छी से टीच किया हुआ है जैसा कि आप देख सकते हैं और पीछे में इस ट्राइब का डिजाइन हैं बाजू आप देख सकते हैं इसका स्ट्राइब का है और बाकी पूरे में स्ट्राइब की बूटियों का वर किया हुआ है जो कि गोल्डेन से है जे में इस ट्राइब का आपको बॉडर मिलेगा चारो तरफ इसका लुप मुझे काफे अच्छा लगा अमपायर लाइन तक आप देख सकते हैं यह रियोन तो बिनकुल भी नहीं है कॉटन ही है और यह भी मैंने डवल एक्सल साइज में ही लिया था और जैसा कि आप देख रहे हैं साइड से दोनों ही तरफ इस ट्राइट की डोरी दी गई है इसमें ट्रेस ट्राइब के हैं और यह वाला प्रोड़क्त म और गुर्तियों की हॉल वीडियो मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना और अपनी फैमली का बहुत अच्छे से खयाल रखें तब तक के लिए बाई टेप केर